तो चलिए भैया आज के इस लेक्चर में हम टाइप्स ऑफ रोम के बारे में पढ़ने वाले हैं। इसके बाद में भैया आपका प्राइमरी मेमोरी कंप्लीट हो जाने वाला है और नेक्स्ट लेक्चर से हम सेकेंडरी मेमोरी को स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। इसके लिए भैया आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो भैया जो रोम होती है वो फोर टाइप की होती है। एक तो भैया एम रोम, सेकंड होती है पी रोम, थर्ड होती है ई पी रोम और फोर्थ होती है ई ई पी रोम। तो देखिए जो एम रोम होती है उसकी फुल फॉर्म होती है मास्क्ड रीड ओनली मेमोरी। और इसके अलावा भैया आपको पता होगा कि जो रोम होती है उसको बिल्ट इन मेमोरी बोला जाता है। बिल्ट इन मेमोरी इसलिए बोला जाता है कि भैया जब इसको बिल्ट किया जाता है या जब इसको मैन्युफैक्चर किया जाता है तो भैया जो मैन्युफैक्चरर होता है, जो इसको बनाने वाला होता है, वो क्या करता है कि जब इसको बनाते हैं उसी समय इसके अंदर जो भी इंफॉर्मेशन या डेटा डालना होता है वो उसी समय इसके अंदर डाल देता है, ठीक है। इसलिए इसको बोलते हैं बिल्ट इन। जब बिल्ट किया जाता है उसी समय इसके अंदर डेटा को इन कर दिया जाता है। तो चलिए फर्स्ट पॉइंट देखते हैं, इसे क्लासिकल और नॉर्मल रोम भी बोलते हैं। क्लासिकल इसलिए बोलते हैं क्योंकि भैया इसको हम पहले यूज में लेते थे, आज का लगभग इसका यूज खत्म हो चुका है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए कि भैया कोई भी प्रोग्राम हो गया या कोई भी सॉफ्टवेयर हो गया, कोई भी इंस्ट्रक्शंस हो गई, कोई भी इंफॉर्मेशन हो गया, कोई भी डेटा हो गया, भैया उसको मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पर ही जो एमरोम होती है उसके अंदर डाल दिया जाता है। भाई जो कोई भी कंपनी होती है जो रोम बनाती है, जो एमरोम बनाती है, वो क्या करते हैं कि जब इसको बनाया जाता है उसी समय इसके अंदर डेटा को डाल दिया जाता है, इसलिए इसको बिल्ट इन मेमोरी बोला जाता है। जब भी एमरोम को बिल्ट किया जाता है उसी समय इसके अंदर डेटा को इन कर दिया जाता है, ठीक है। अभी हमने देखा था कि जो रोम होती है उसको बिल्ट इन मेमोरी बोला जाता है और रोम में भी भैया जो एमरोम होती है उसको बिल्ट इन मेमोरी बोला जाता है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए कि एक बार एमरोम में डेटा को राइट करने के बाद उसमें कोई भी चेंज या मॉडिफिकेशन नहीं किया जा सकता है, केवल जो डेटा पड़ा हुआ है उसको रीड किया जा सकता है। अब भैया इस लाइन का क्या मतलब है, तो देखिए मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पर जो भी डेटा एमरोम में डाला जाता है भैया वो फाइनल होता है। अब ना तो उस डेटा को चेंज किया जा सकता है, ना ही उस डेटा को डिलीट किया जा सकता है, और यदि कोई और एक्स्ट्रा डेटा ऐड करना है एमरोम में तो वो भी नहीं किया जा सकता। जो मैन्युफैक्चरिंग के समय डाल दिया सो डाल दिया, वो फाइनल है, अब वो परमानेंटली इस रोम के अंदर स्टोर रहने वाला है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसमें केवल एक बार ही डेटा को डाला जा सकता है, एक बार ही इसके अंदर प्रोग्रामिंग की जा सकती है। तो नेक्स्ट है भैया पी रोम। पी रोम की फुल फॉर्म होती है प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। अपन को इसमें फर्स्ट पॉइंट ये ध्यान रखना है कि भैया ये एकदम ब्लैंक चिप होती है, बिल्कुल खाली होती है। जब भी इसको मैन्युफैक्चर किया जाता है तो इसमें कोई भी डेटा नहीं डाला जाता है। लेकिन भैया जो एमरोम होती थी उसमें क्या आता था कि जो कंपनी थी वो कंपनी क्या करती थी कि बनाते समय उसमें डेटा को डाल दिया जाता था, ठीक है। और जैसे हम जैसे लोग थे, जो यूजर था, जो डेटा उसके अंदर डाला है उसको केवल यूज ही कर सकते थे हम, मतलब कि हमको वहाँ पर लिखने की परमिशन नहीं थी, क्योंकि लिखने का काम भैया वो मैन्युफैक्चरर कंपनी करती थी, ठीक है, हम नहीं करते थे। लेकिन जो पी रोम है इसमें क्या भैया, इसमें मौका दिया गया है हम जैसे लोगों को, जो यूजर है, हम जैसे लोग मतलब कि जो यूजर है उनको मौका दिया गया भैया कि आप भी अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इसमें जो चिप है इसमें कोई भी डेटा डाल सकते हो। तो सेकंड पॉइंट देखिए कि जो यूजर है अपनी नीड या रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इस चिप में डेटा को प्रोग्राम कर सकता है या डेटा को इसके अंदर बर्न कर सकता है। बर्न करना मतलब कि डेटा को इसके अंदर लिखना, राइट करना, ठीक है। अब देखिए कि आपने भैया एक बार पी रोम में डेटा को राइट कर दिया या बर्न कर दिया या डाल दिया, ठीक है, उसके बाद में भैया ये एम रोम जैसी बन जाती है। मतलब कि भैया ना तो अब आप डेटा को डिलीट कर सकते हो, ना ही अब इसमें आप डेटा को और ऐड कर सकते हो, मतलब कि आप कुछ भी नहीं कर सकते। आप केवल एक बार ही इसके अंदर डेटा को लिख सकते हो, राइट कर सकते हो। मतलब जो एम रोम है और पी रोम है उसमें फ़र्क इतना ही है कि भैया एम रोम को जो मैन्युफैक्चर कंपनी है वो उसमें डेटा को राइट करती है, लेकिन जो पी रोम है भैया इसमें जो यूज़र है वो डेटा को इसमें राइट कर सकता है। तो नेक्स्ट पॉइंट देखिए, ये वॉर्म, वॉर्म का मतलब कि राइट वंस रीड मैनी। तो भैया ऑब्वियसली बात है कि आप जो ये जो ये पी रोम है इसके अंदर डेटा को केवल एक बार ही राइट कर सकते हो, ठीक है। और जो आपने डेटा राइट किया तो भैया बाद में उसको आप कितनी बार यूज में ले सकते हो या कितनी बार उसको आप रीड कर सकते हो, ठीक है। एंड O T P, O T P मतलब कि वन टाइम प्रोग्रामेबल, इसका मतलब यही है कि केवल आप एक बार उसके अंदर डेटा को प्रोग्राम कर सकते हो या राइट कर सकते हो। जैसे भैया सपोज करो कि आपने एक वॉशिंग मशीन बनाई, ठीक है, जिसमें जो ये रोम है इसको आपने वहाँ पर प्रोग्रामिंग करके लगा दिया, मतलब कि जो भी आपको इसमें डेटा डालना था, इंस्ट्रक्शन डालनी थी कि भैया कैसे आपकी जो ये वॉशिंग मशीन है काम करेगी, वो सब कुछ उसके अंदर आपने डाल दिया, मतलब कि प्रोग्राम कर दिया, मतलब कि बर्न कर दिया उसके अंदर डेटा, ठीक है। अब क्या उसमें कोई चेंज कर सकते हैं अपन डेटा में? नहीं कर सकते। हम केवल उस डेटा का यूज करके क्या कर सकते हैं, वॉशिंग मशीन को चला सकते हैं। भाई कितनी बार अपन चला सकते हैं वॉशिंग मशीन, कितनी बार डेटा को हम यूज कर सकते हैं या रीड कर सकते हैं। तो अब नेक्स्ट आती है भैया ई पी ROM. E P ROM की फुल फॉर्म होती है erasable programmable read only memory, ठीक है। तो भैया जो एम रोम और जो पी रोम होती थी उसमें हम डेटा को डिलीट नहीं कर सकते थे। एक बार हमने डेटा को प्रोग्राम कर दिया या राइट कर दिया तो भैया वो फाइनल होता था, हम उसमें कोई भी छेड़छाड़ नहीं कर सकते। लेकिन जो ई पी रोम होता है इसके अंदर हम डेटा को डिलीट कर सकते हैं और वापस से हम इसमें डेटा को राइट कर सकते हैं, मतलब कि हम रीप्रोग्रामिंग इसमें कर सकते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट देखिए इस मेमोरी को इरेज करने के लिए अप्रोक्स 40 मिनट तक अल्ट्रा वॉयलेट रेज से पास किया जाता है, इसलिए इसे अल्ट्रा वॉयलेट ईपीरोम भी कहते हैं। इसमें चिप को बाहर निकालना पड़ता है। इसमें मतलब कि जब इसको अपन को इरेज करना होता है इसके अंदर का डेटा, तो तब चिप को बाहर निकालना पड़ता है। भाई सपोज करो कि जो इसे किसी भी मदरबोर्ड में ये चिप लगी हुई है, तो भैया वहाँ से इस चिप को अपन बाहर निकाल तो सिंपल किसी टेबल वगैरह पर रख देते हैं और वहाँ पर जो अल्ट्रा वायलेट रेज है उसको इस पर डाला जाता है लगभग 40 मिनट तक, ठीक है। उसके बाद में क्या होता है, इसके अंदर जो डेटा होता है वो डिलीट हो जाता है और उसके बाद में आप कोई और भी डेटा इसमें डाल सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट देखिए कि भाई जब इसके अंदर के डेटा को डिलीट किया जाता है तो भैया पूरा का पूरा डेटा इसके अंदर से डिलीट होता है। यदि आपको कोई भी सिलेक्टिव डेटा डिलीट करना तो भैया वो यहाँ पर पॉसिबल नहीं है। यदि डेटा जाएगा तो भैया पूरा का पूरा डेटा इसके अंदर से डिलीट होगा। अब नेक्स्ट ROM देखिए, डबल ई पी ROM. इसकी फुल फॉर्म होती है electrically erasable programmable read only memory. अब देखिए जब ई पी ROM को यूज़ करते थे तो भैया कुछ प्रॉब्लम्स आती थी ई पी ROM के साथ में। फर्स्ट प्रॉब्लम तो ये थी कि भैया आपको ई पी ROM को बाहर निकालना पड़ता था डेटा को इरेज करने के लिए, ठीक है। वो जो डेटा था भैया वो काफ़ी टाइम लेता था डिलीट होने में, लगभग 40 मिनट्स के आसपास वो डेटा टाइम लेता था इरेज होने में, ठीक है। थर्ड प्रॉब्लम ये थी कि भैया जो पूरा का पूरा डेटा है वो उसमें से डिलीट हो जाता था, ठीक है। अब इसके विपरीत हम डबल ई पी ROM की बात करें, ठीक है, तो भैया इसको आपको सर्किट से बाहर निकालना नहीं पड़ता है, ठीक है। और बहुत ही कम समय में 10 मिली सेकेंड में जो डेटा है उसके अंदर वो इरेज हो जाता है, ठीक है। और इसमें एक बेनिफिट ये है कि हम सेलेक्टिव डेटा को भी डिलीट कर सकते हैं। भैया पूरा का पूरा डेटा तो हम डिलीट कर सकते हैं, लेकिन हमको सेलेक्टिव डेटा भी यहाँ से डिलीट करने का मौका मिलता है। तो चलिए फर्स्ट पॉइंट को देखते हैं। इसमें रखे डेटा को अप्रोक्स 10 मिनट में इलेक्ट्रिक पल्स या इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से इरेज किया जाता है। इसमें चिप को बाहर निकालना नहीं पड़ता है, ठीक है। सेकंड पॉइंट देखिए, इसमें सेलेक्टिव डेटा को भी इरेज किया जा सकता है। पूरा तो कर सकते हैं लेकिन सेलेक्टिव को भी हम इरेज कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट देखिए, रीराइटेबल होती है, मतलब कि हम इसमें कितनी बार ही डेटा को वापस लिख सकते हैं डिलीट करके, मतलब कि रीप्रोग्रामेबल ये होती है। तो देखिए भैया आजकल इसी ROM का ही यूज किया जा रहा है। भैया जहां पर हमको बार बार अपडेट लाना पड़ता है किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में, ठीक है, वहां पर भैया ये ROM काम में ली जाती है, क्योंकि हम इसमें सेलेक्टिव डेटा को डिलीट या ऐड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे भैया जो अपना computer होता है, जो उसमें जो ROM होती है भैया वो डबल ई पी ROM ही होती है, जिसके अंदर बायोस स्टोर रहता है। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए कि भाई जो फ्लैश मेमोरी होती है वो डबल ई पी ROM का ही एक प्रकार होती है, ठीक है। जो फ्लैश मेमोरी होती है भैया वो नॉन वोलेटाइल टाइप की होती है। जब double E P ROM non volatile type की तो obviously flash memory non volatile type की तो होगी, ठीक है। जो फ्लैश मेमोरी होती है भैया उसका एग्जाम्पल जैसे भैया पेन ड्राइव हो गया, उसके अलावा जैसे भैया मेमोरी कार्ड हो गया जो जो जिसको अपन एस डी कार्ड बोलते हैं, ठीक है। उसके अलावा जितने भी डिजिटल कैमरा होते हैं सब में भैया फ्लैश मेमोरी यूज में ली जाती है, ठीक है। अब देखिए भैया जो पेन ड्राइव होती है जिसमें double E P ROM use में होती है, या अपन बोल सकते हैं ये एक प्रकार की फ्लैश मेमोरी होती है। जब इसको अपन अपने कंप्यूटर में यूएसबी पोर्ट के थ्रू लगाते हैं और भैया अपन को कोई भी डेटा इसमें से डिलीट करना होता है तो क्या हमको डबल ई पी रोम को उसमें से बाहर निकालना पड़ता है? भैया नहीं निकालना पड़ता है। उसके अंदर जो डेटा होता है जब उसको अपन डिलीट करते हैं तो भैया वो इलेक्ट्रिकली या इलेक्ट्रिक पल्स के हेल्प से उसमें से वो डिलीट हो जाता है, ठीक है। अपन को पूरा डेटा डिलीट करना है या कुछ सेलेक्टिव डेटा डिलीट करना है, हम वहाँ से ईजिली कर सकते हैं। और भैया वो बहुत ही जल्दी वहाँ से डेटा डिलीट हो जाता है, लगभग 10 मिली सेकेंड के अंदर ही वो डेटा वहाँ से डिलीट हो जाता है। जबकि जो ई पी रोम होती है भैया उसमें लगभग 40 मिनट के आसपास आपको डेटा उसमें डिलीट होने में लगता था वहाँ पर, और उसको बाहर निकालना पड़ता था। तो चलिए गाइज यहाँ पर आपका ख़त्म होता है टाइप्स ऑफ रोम के बारे में। नेक्स्ट लेक्चर में भैया हम स्टार्ट करने वाले सेकेंडरी मेमोरी से, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर।